Hello friend, Lingaraj Patel kitchen king में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। आज हम बनाने वाले हैं सबका फेवरेट mirchi ke Pakode. आप इसको घर में जितने भी अच्छे से बनाएं, लोग इसको ज़्यादातर बाहर ही खाना पसंद करते हैं। दोस्तों, आप एक बार मेरे बताए हुए तरीके से घर में इसको बना के देखें तो आप बाहर का खाना भूल जाएंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये है एकदम हरी हरी मिर्ची और हमने यहाँ पे एक पाव मिर्ची लिया है और इसको अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लिया है और इसको कपड़ा से पोंछ भी लिया है। अभी हम सबसे पहले लेंगे एक चक्कू और इसको बीच से दो टुकड़ा करके काट लेंगे, लेकिन इसको पूरा दो टुकड़ा नहीं करना है, इसका ऊपर का आधा ही काटना है और इसका अंदर का जो बीज है इसको आप चक्कू से या फिर हाथों के मदद से अच्छी तरह से निकाल लीजिए। ये देखिए, मैं जिस तरह से इसको निकाल रहा हूँ बिल्कुल उसी तरह आप सारे मिर्ची के बीज को निकाल लीजिएगा। तो चलिए अब हम सेम प्रोसीजर में एक एक करके सारा बीज को निकाल लेते हैं। और ये देखिए, हमने सारा बीज को निकाल लिया है। अभी इसको रखते हैं साइड में। ये देखिए, ये है ubla huaa aloo. हमने यहाँ पे आठ आलू को उबाल लिया है और इसका ऊपर का छिलका को भी निकाल दिया है। अभी हम सारे आलू को हाथों से दबा दबा के इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। और ये देखिए, हमने सारा आलू को अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच dhaniya powder, आधा चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा kala namak, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा डेली यूज नमक और एक चम्मच chat masala पाउडर। और ये हमने डाल दिया थोड़ा सा हरी मिर्ची और ऊपर से धनिया का पत्ता। इन सारे चीज़ों को डालने के बाद अभी हम फिर एक बार अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप और थोड़ा सा हरी मिर्ची इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए, अभी रेडी है। अभी हम लेंगे एक मिर्ची और मिर्ची के अंदर थोड़ा सा आलू लेके इसमें इसको डाल देंगे और इसको डालने के बाद हाथों से अच्छी तरह से इसको दबा लेंगे और बाकी बचे को निकाल देंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह आपको डाल लेना है और इसका ऊपर का बाकी बचा आलू को निकाल लेना है। और सेम प्रोसीजर में एक एक करके हम सारा मिर्ची में आलू को भर लेंगे। और ये देखिए, हमने एक एक करके सारे मिर्ची में आलू को भर लिया है। अभी हम करेंगे इसको फ्राई, लेकिन उससे पहले हम बनाएंगे besan का घोल। ये हमने लिया एक कटोरी में थोड़ा सा besan. अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा haldi powder, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार, और लास्ट में डालेंगे हल्का सा खाने का सोडा। चलिए अब हम इसमें पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसका एक अच्छा सा घोल बना के रेडी कर लेते हैं। आप जब भी इसमें पानी डालें, एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें। आप अगर एक साथ इसमें ज़्यादा पानी डाल देते हैं तो आपका घोल का टेक्सचर बदल सकता है। और ये देखिए दोस्तों, हमारा घोल बन के रेडी हो गया है। ये एकदम परफेक्ट है।
और ये देखिए हमने तेल को गरम कर लिया है। अभी हम लेंगे एक मिर्ची और मिर्ची को besan में अच्छी तरह से डिप कर लेंगे और इसको चारों तरफ से कोट कर लेंगे। और कोट करने के बाद इसको लेके गरम-गरम तेल में डाल देंगे। और इसी तरह हम सेम प्रोसीजर में एक एक करके मिर्ची को इसमें डालते जाएंगे और थोड़ा-थोड़ा करके इसको फ्राई कर लेंगे। हमने यहाँ पे फास्ट स्टेज पे चार मिर्ची को डाला है। हमें मिर्ची को तेल में उलट-पुलट करके चारों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। आप जब भी मिर्ची को तेल में डालें, पहले गैस को हाई फ्लो पे रख के उसके बाद इसको मीडियम फ्लो पे कर दें। ये देखिए हमारा मिर्च के पकोड़े अब अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारा फर्स्ट बैच बन के रेडी हो गया है। और ये हमने सेकंड बैच भी डाल दिया है। सेकंड बैच में हमने पांच मिर्ची डाला था, ये भी बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसको भी प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी तरह हमने थोड़ा-थोड़ा करके सारे मिर्च के पकौड़े को फ्राई कर लिया है। आप इसको टमाटर के चटनी के साथ, धनिया पत्ता के चटनी के साथ या फिर टमाटर के सॉस के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। दोस्तों आज का ये मेरा मिर्च के पकोड़े का रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video.